हवा महल पेपा और उसका परिवार बाहर घूमने जा रहे हैं पेपा जblowing आज हम हवा महल देखने जा रहे हैं हवा महल क्या है डाड़ी यह महल है उंची पाहडी पर जौर्च को महल अच्छे लगते हैं हवा महल एक बहुत ही बोरिंग जगे लगती है नहीं पेपा, तुम्हें पसंद आएगा, हवा महल के उपर से सब सुन्दर दिखता है, और तुम्हें दादा और दादी पिक का घर भी देख सकता है वाँ, चले-चले मैं मैप पढ़ूंगा, और ममे पिक गारी चलाएंगे सोच लीजेए, ड्याड़ी-पिक, मैप ठाढ़ने पर आप खो जाते हो और चिडचिड़े हो जाते हो हम घुम नहीं होंगे और मैं चिडचिड़ा भी नहीं होंगा हवा महल हमा रहे हैu क्या हमा पोच रहे हैं? अब हे नहीं क्योँ ना हम कोई गेम खेलें? जी डाडी, हम पहचानों क्या खेलते हैं ठीक है, पहले मैं पूछोंगा डाडी पिक किसी चीज के बारे में क्लू देंगे और दूसरों को ये पहचानना है कि वो क्या है मैं अपनी छोटी छोटी आँखों से कुछ लाल देख रहा हूं, बताओ लाल, मेरी ड्रेस, यह लाल है नहीं, तुम्हारी ड्रेस जैसा लाल नहीं गाडी तरही जवाब, अपने लाल गाडी मेरी बारी, मैं अपनी चोटी आँख से कुछ नीला देख रही हूं जॉर्ज की नीली शोट नहीं, नीले रंग का गाडी में कुछ है नहीं, हार गए? हार गए. आकाश, नीला आकाश, मैं जीत गई. डाडी पिग, क्या आपको पता है हम कहा है? मुझे बिल्गुल पता है हम कहाँ पर हैं. अब ये रास्ता मैप की रास्ते जैसा तो नहीं लग रहा है. ओ डाडी पिग, हम खो गए हैं. हम नहीं खोए हैं. तो हम यहां से हवा महल तक कैसे पहुचेंगे? जरा एक मिनिट रुको. सुनिए, हम दादा और दादी को फोन करते हैं. दादा और दादी पिग को फोन करने की कोई सरुवरत नहीं. मैं ले जाओंगा हवा महल चाहे पुरा दिन लग जाए. पर हमारे पास पूरा दिन नहीं है. हलो, दादा पिग बोल रहा हूँ. दादा पिग, हम हवा महल तक पहुचने के रास्ते में खो गए है. क्या डादी पिग नक्षा पढ़ रहा है? हाँ, डादी पिग मैं पढ़ रही हैं. और अभी थोड़े चिर्चिड़े हो गए हैं. मैं चिर्चिड़ा नहीं हुआ. ये सबसे अच्छा रास्ता है. जब तक तुम्हे अपने सामने ऊपर की तरफ हवा महल दिखता नहीं, में रोड पर चलते जाओ. ताइंक यू, दादा पिग. हमें में रोड पकड़ कर हवा महल तक पहुँचना है. जैसा मुझे लगा था. देखो, क्या वो हवा महल है? हाँ, वही है हवा महल. चलो गारी. चलो गारी, तुम चड़ सकती हो. हुरे! पेपा और उसका परिवार हवा महल पहुँच गए. वा, ये कितना उच्चा है. चलो अंदर चले. उफर से नीचे का नजारा बहुत सुन्दर दिखेगा. वा, जरा नजारा तो देखो. मामी, क्या वो दादी दादा का घर है? हाँ, वही है. कितना दूर है. चलो, अब तुर्बीन से देखते हैं. क्या मैं पहले देख सकती हूँ, प्लीज? ठीक है, लेकिन उसके बाद जर्ज को देखने देना. वा, दूर्बीन से सब कुछ जादा बड़ा दिखता है. मुझे दादी और दादा दिख रहे हैं. देखो, जर्ज. दादी एक, दादा एक. जर्ज, दादी और दादा पिक की तरफ हाथ हिला रहा है. भुटू जर्ज, दादी और दादा इतनी दूर से तुम्हें हाथ हिलाते नहीं देख सकते. तो ठीक है, हम उन्हें फोन करते हैं. हलो? दादा पिक, हम आपको हवा महल से देख सकते हैं. हमारी तरफ हाथ हिलाइए दादी और दादा हमें हाल बोल रहे हैं हावा महर पूर अच्छा है मड़ी पडल्स आज बारिश हो रही है इसलिए पैपा और जॉर्ज बाहर नहीं खिल सकते दाड़ी बारिश रोग गई अब हम बार खेलने जाए ठीक है खेलो बाहर दोनो पैपा को पसंद है मिट्टी के गड़्ो में कूदना मझे पसंद है मिट्टी के गड़्े पैपा अगर तुम्हें मिट्टी के गड़्ो में कूदना है तो अपने बूट्स पहनने चाहिए जॉर्ज को भी पसंद है मिट्टी के गड़्ो में कूदना जॉर्ज अगर तुम्हें मिट्टी के गड़्ो में कूदना है तो तुम्हें अपने बूट्स पहनने चाहिए पैपा अपने चोटे भाई जॉर्ज का ध्यान रखती है जॉर्ज आओ कूछ और गड़्े ढूंड़े पैपा और जॉर्ज को खूब मजा रहा है पैपा को मिला है एक चोटा गड़्ा जॉर्ज को भी मिला है एक गड़्ा देखो जॉर्ज कितना पड़ा गड़्ा है जॉर्ज बड़े गड़्े में पहले खूदना चाहता है रुको जॉर्ज पहले में देख लू यह सुरक्षित है या नहीं अच्छा है यह तुम्हारे लिए सुरक्षित है पहले जॉर्ज यह बस मिट्टी तो है पहबार जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े बहुत पसंद है आओ जॉर्ज हम जाकर डारी को बुलाते हैं अरे यह क्या डारी डारी सोच हम क्या कर रहे थे सोचने दो मुझे तुम लोग टेलिविजन देख रहे थे क्या नहीं नहीं डारी तुम अभी अभी नहाय हो अच्छा तुम मिट्टी के गढ़ों में खेल रहे थे हां हां डारी हम मिट्टी के गढ़ों में खेल रहे थे और देखो क्या हाल किया है तुमने कोई बात नहीं मिट्टी ही तो है चलो जल्दी से साफ कर दे वरना ममी नाराज होंगी यादी साफ होने के बाद आप और ममी हमारे साथ खेलेंगे ना हाँ सब गार्डन में खेल सकते हैं पैपा और जॉर्ज ने अपने बूर पहन रखे हैं ममी और डैडी ने भी इपने बूर पहन रखे हैं कुझा सब्थाइं को पसंद्थ है मिठी घड़ों में कूध्या कि अमह कि Now डैडी पेग तेखरो क्या हाल बनाया है आपने ये मिठी यह तो है ठालीपरिट वालीपरिक सब्सका परिवार ग्रैनी पेग और ग्रैन पापिग से मिल ने आये हैं है . ग्रैनी पपेग, ग्रैन पापिग ग्रैनी पेग, बतपरेग हलो मेरे चोटे बच्चों blijaste, और जाओ हमारे पास एक सप्राइज है वह क्या है हमारे पास एक नया पेट क्या बता सकते हो वो क्या है अरे नहीं डाइनोसौर नहीं है वो आओ और देखो ग्रैनी पेग और ग्रैन्पापिक के पास है एक पैट पैरिट एपा जोज ये है हमारा पैट पैरिट इसका नाम है प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली पॉली वाउ मैं एक होश्यार पैरिट हूँ यह मामी जो भी कहते है पॉली उसके नकल क्यों करता है पैरिट सही करते हैं चलू दिखाती हूं हेलो पॉली हेलो। कितना प्यारा सा पैरिट है इतना प्यारा सा पैरिट है आजाओ सब लोग चाई पीते हैं पैपा जोर्ज आजाओ यहाँ चौकलेट केक है आरे ग्रानी पैपा और जोर्ज को चौकलेट खाना पसंद है लेकिन आज वो वापस जाकर पॉली पैरिट के साथ खेलने की जल्दी में है खत्म हो गया तुम बच्चे कितना शोर करते हो ग्रानी क्या हम दोनों जाकर पॉली पैरिट को देख सकते हैं क्या तुमने अपना चौकलेट केक पूरा खत्म कर लिया फिर तुम जा सकते हो हुरेई जोर्ज पॉली को कुछ कहो ना जोर्ज थोड़ा जिचक रहा है हेलो पैपा और जोर्ज को पॉली पैरिट के साथ खेलने में सच में मजा रहा है मैं हूँ पैपा पिग मैं हूँ पैपा पिग जोर्ज कुछ बोलो पैपा पॉली पैरिट को कहने के लिए कुछ और सोच रही है मैं एक बातूनी पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ पैपा जोर्ज क्या तुम पॉली के साथ खेल रहे हो जी ग्रानी पॉली सच में एक प्यारा पैरिट है हाँ ग्रानी मैं एक होश्यार पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ ओ क्या कहूँ यह चमकता हुआ एक सो नहरा दिन है पैपा और उसका परिवार पार्क में है वो एक पतंग उड़ाने वाले हैं पहले जॉर्ज पतंग उड़ाएगा जॉर्ज बहुत तेज दोड़ता है लेकिन उसके पतंग नहीं उड़ती जॉर्ज तुम सब कलत कर रहे हो तुम बहुत तेज नहीं दोड़े अब मेरी बारी है पैपा बहुत तेज दोड़ती है लेकिन पतंग अभी भी नहीं उड़ी बाहर हवा नहीं है तो पतंग नहीं उड़ेगी चाहे तुम कितना भी तेज दोड़ लो जब तक थोड़ी हवा ना चले हम सब को इंतिजार करना होगा देखो हवा चल रही है अब जबकि हवा चल रही है तो पतंग उड़ सकती है अब हवा काफी तेज है अब हवा कुछ ज्यादा ही तेज है शुक्रिया डारी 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 पेक पतंग उड़ाते हैं और उपर और उपर डैदी पेक बहुत अच्छी पतंग उड़ाते हैं वाव आ मैं इन चीजों में थोड़ा माहिर हूं उन पेड़ों से बच्छों तुम्हारी पतंग उन में भस सकती है चिंता मत करो मुझे मालूम है क्या करना है डैडी पेकी पतंग एक पेड में अठक गई ओ नहीं चिंता मत करो जोज डैडी पतंग पो नीचे उतार लेंगे पुरें जान से वह एक बड़ा मिट्टी का गढ़ा है पैपा और जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े में कूदना अच्छा लगता है अम गढ़े में कूद सकते प्लीज मैं नहीं चाहती तो मिट्टी में गंडे हो जाओ पीछे रहो बच्चों जरा ध्यान से डैडी पेक मैं जानता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ जरा ध्यान से बस थोड़ा सोर डैडी डैडी पेग तुम इस टहनी से काफी ज्यादा भारी हो रहने दो मैं जानता हूँ मैं इसे कितना भारी हूँ डैडी पिग ने पतंग को उतार लिया हो डियर सबके सब मिट्टी मिसन गए यह तो सिर्फ मिट्टी है अच्छा हुआ डैडी पिग को कोई चोट नहीं आई और पतंग पेड़ से निकल आई मामी अब हम गंदे हो गए हैं तो क्या हम मिट्टी में कूच सकते हैं हाँ ठीक तो है अब तुम इससे ज्यादा गंदे तो हो नहीं सकते और मुझे लगता है धुलाई का काम डैडी करने वाले हैं पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है ममी और डैडी को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है सभी को गढ़ों में कूदना अच्छा लगता है गड़ों में उपर नीचे कूगने में उतना ही मजा है जितना पतंग उड़ाने में ममी पेग अपने कंप्यूटर पर काम कर रही है डैड़ी पेग लंच के लिए सूप बना रहे है डैड़ी क्या हम जाकर ममी के पास कंप्यूटर पर बैठ जाए हाँ लेकिन तुम उन्हें परेशान नहीं करोगे उन्हें बहुत सा ज़रूरी काम करना है शुक्रिया डैड़ी ममी पिक को आज बहुत सा ज़रूरी काम करना है ममी क्या जॉज़ और मैं आपके गोद में बैठ कर आपका काम देख सकते हैं हाँ अगर तुम चुप चाब बैठ हो तो पेपा और जॉज़ को ममी को कंप्यूटर पर काम करते देखना पसंद है ममी क्या हम कंप्यूटर पर हैपी मिस्स चिकन खेल सकते हैं हम हैपी मिस्स चिकन बाद में खेल सकते हैं लेकिन अभी मुझे काम करना है ममी क्या हम आपके मदद करें नहीं पेपा तुम्हें कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए और जोज तुम्हें भी कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए हाँ जोज तुम्हें ये नहीं करना चाहिए पेपा रुको गलांडे मंध करना ममी मैं तुम जोर्श को बता रहे थे क्याने करना चाहिए ओ डिया कम्प्यूटर तो यह सब नहीं करता है डैड़ी पिग unifiedüş क्या बात है ममी पिग अप डैड़ी पिग आप कंप्यूटर ठीक कर सकते हैं अं जब तक आप कम्प्यूटर ठीक करेंगे मैं लंच बना दूंगी ठीक है मॉमी पिग लेकिन मैं इन सब के बारे में ज्यादा नहीं जानता ऑँ शुक्रिया जाड़ी पिग जाड़ी पिग कम्प्यूटर ठीक करने जा रहे हैं मुझे लगता है कि मैं इसे सिर्फ बंद करके फिर से शुरू कर दूँ डैड़ी पिग ने कम्प्यूटर ठीक कर दिया मैं इन चीजों के बारे में थोड़ा बहुत जानता हूं याड़ी क्या हम वो कम्प्यूटर गेम खेल सकते हैं हैपी मिसेश चिकिन मेरे ख्याल से तुम्हें ममी से पूछना चाहिए मामी ने का हम बाद में खेल सकते हैं फिर ठीक है लेकिन मुझे नहीं पता की डिस्क कहां है हुआ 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 है अब मेरी बारी है अब मेरी बारी है उपर क्या चल रहा है अच्छा यह कंप्यूटर फिर से काम कर रहा है पिकी इन दा मिदल जोर्ज गार्डन में अपनी बॉल के साथ केल रहा है पैपा भी खेलना चाहती है जोर्ज यह सही तरीका नहीं है बॉल इस तरह से पकड़ते हैं इस तरह नहीं तुम ऐसा करते हो पैपा कितनी शैतान चोटी से पिक है जोर्ज नहां जा रहे हो वापस आओ लगता है पैपा जोर्ज को थोड़ा ज्यादा ही परिशान कर रही है पैपा तुम जोर्ज को परिशान कर रही हो यह सच नहीं है ममी मैं उसे बॉल पकड़ना सिखा रही थी मैं खेल जानती हूं जिससे जोर्ज सीखेगा गेंट कैसे पकड़नी है इसे कहते हैं पिगी इन दे मिडल पैपा तुम बॉल लो और वहां पर खड़ी हो जाओ और जोर्ज तुम वहां पर खड़ी हो जाओ बढ़िया तुम्हें बॉल एक दूसरे की तरफ फेकनी है और मुझे कोशिश करके पकड़ना है मैं हूँ पिगी इन दे मिडल मामी है पिगी इन दे मिडल पकड़ो जोर्ज ओ छूट गई जोर्ज ने बॉल पकड़ ली हुरे चापाज जोर्ज अब तुम पैपा की तरफ बॉल फेको फिर कोशिश करो कोशिश करो जोर्ज ममी के उपर से बॉल नहीं पहन पा रहा है रहने दो जोर्ज बॉल मुझे दे दो क्या बात है जोर्ज मैं भी ऐसा कर सकती हूँ पैपा जोर्ज की नकल करना चाहती है लेकिन वह बहुत बड़ी है और पंस जाती है बॉल मेरे पास है पैपा अपिगी बनने के तुम्हारी बारी है जोर्ज पक्रों पकर लिया जोर्ज अब तुम्हारो पैगी जोर्ज पक्रों बॉल को पक्लो जोर्ज। पक्लो जोर्ज। जोर्ज पक्लो। बॉल यहां है जोर्ज। वी!! व्य। ओ डियर पैपा तुम्हें जोर्ज को इसतरह तंग नहीं करना चाहिए। माफ करना जोर्ज। यह शोर कैसा है डाडी जोर्ज पिगी इन्द मेरे खेलने के लिए बहुत चोटा है मैं जानता हूं वो काफी बड़ा है यह देखिए इसे पकलो जोर्ज यह ठीक नहीं है यह ठीक है मैं सिर्फ जोर्ज की मदद कर रहा था ममी क्या मेरी मदद करेंगी बिल्कुल करूंगी पेपा मेरी तरफ जोर्ज पकड़ो जोर्ज पकड़ो जोर्ज पेपा को बॉल पकरना पसंद है जोर्ज को भी बॉल पकरना पसंद है सब को बॉल पकरना पसंद है रात हो चुकी है, पेपा और जॉर्ज सोने जा रहे हैं गुद नाइट पेपा और जॉर्ज मामी, टैडी बोलो पेपा मुझे नीन नहीं आ रही है क्या आप मुझे कहानी सुनाओगे पर शायद जॉर्ज को नीन आ रही है और उसे कहानी नहीं सुननी जॉर्ज, क्या तुम्हे कहानी सुननी है? हाँ, बोलो ठेक है, मैं तुम्हे सिर्फ एक कहानी सुनाओगा अगर डैडी पिग ने तुम्हे कहानी सुनाई क्या ये एक अच्छी कहानी है लगता है बोरिंग है बोरिंग नहीं, बल्कि बहुत अच्छी है क्या उसमें एक छोटी सी राजकुमारी है? पैपा, अगर तुम बाती करती रहोगी तो डैडी पिग कहानी कैसे सुनाएंगे? सुरी मामी, क्या कहानी में एक छोटी सी राजकुमारी है डैडी? हाँ, कहानी में एक छोटी राजकुमारी है एक स्लीपी प्रिंसेस बहुत पहले की बात है एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी और उसे कहते थे स्लीपी प्रिंसेस डाड़ी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये में बाद में बताऊंगा. क्या स्लीपी प्रिंसेस बहुत सुन्दर थी? हाँ, बहुत सुन्दर. उसे अपने आपको आईने में देखना बहुत पसंद था. ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ. हाँ, उस महल में और कॉन-कॉन रहता था? अब, वहाँ अब... उस महल में रहते थे एक छोटा सा प्रिंस, क्वीन ममी, और केंग डाड़ी. बिल्कुल, वो सभी साथ रहते थे. क्या केंग डाड़ी का भी पेट बढ़ा था? बिल्कुल नहीं, वो तो हैंडसम थे, मेरी तरह. और हाँ, वहाँ पर एक ड्रागन भी था. डाइनसार! डाइनसार? अरे हाँ, वो ड्रागन नहीं था, वो डाइनसार था. बाहर एक बड़ा भयांकर डाइनसार था. वोव वह-वाँ, वोव-वाँ … वो वाँ-व वोव-वाँ normal性 था. ओहो, शाहरuman वो डाइनसार इतना भी भयानक नहीं था, एंडाड़ी पेग? सॉरी जेर्ज, बाहें, वो डाइनसार बहात दयालू था. वो सिर्फ खास खाता था. डाड़ी पेग.. ओप्स, सॉरे, मैं भी डाइनासोर बन गया ताड़ी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे वही तो बता रहा हूँ वो क्या हुआ, शाम हो गई तारे और चान दिखने लगे और सब को बहुत मींद आने लगे वाँ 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 पैपा नेंद आ रही है नई डाड़ी, मुझे बिल्कुल नेंद नहीं आ रही पर किसी को आ गई है जोर्ज, उठो भी, कानी कान सुनना है कि नहीं पैपा को तो नेंद नहीं आ रही होगी पर स्लीपी प्रिंसेस सो गई थी सारा दिन आइने में देखकर वो पूरी थरह से ठक गई थी चलो तुम्हें बिस्तर पर सुलाता हम गुड नाइट और फिर इस तरह से स्लीपी प्रिंसेस गहरी नीन सो गई कहाने के लिए थैंक यू किंग डाडी यो वेल्कम क्वीन ममे और हमारे चोटे प्रिंस और प्रिंसेस को भी बड़ा मजाया लंच पेपा और जॉज दादी और दादा पिक के घर लंच पर आए हैं दादी पिक, दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों खाने के लिए बगीजे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक, जी देगी हलो पेपा जॉज ये है दादा पिक का सबजियों का बगीचा ये सारी सबजिया उन्होंने खोद उगाई हैं ये क्या है? डाइनोसार एक डाइनोसार चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजिया चुनते हैं पेपा तुम्हें टमाटर पसंद है? जी दादा पेग जोज क्या तुम्हें टमाटर पसंद है? ना जोज को टमाटर पसंद नहीं है तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद है? जी दादा पेग ना जोज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं ओफो मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जो जोज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसंद है? यक जोज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जोज तुम्हें कौन सी सबजी पसंद है? चोकलेट केक भुट तु जोज चोकलेट केक कोई सबजी थोड़ी है सबजियों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शायद जोज को वह पसंद आएंगी वाँ! बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पहले इन्हें अच्छे से दोना होगा पैपा और जोज दादी पिग की सबजिया धने में मदब कर रहे है पस अब दोना बहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया दादा पिग, सबको लंच पे बुलाईए लंच! दादी पिग ने खाने में पिज़ा बनाया है और ये रहा सलाद दादा की टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ खाना शुरू करो जोज ने अपना पिज़ा खाया पर जोज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं ओ, जोज, क्या तुम्हे सलाद पसंद नहीं? नहीं जोज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खाकर तो देखो याँ जोज, ये खीरा है, डादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है याक सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खालो, बहुत ही स्वादिष्ट है ओहो, रो नहीं, जोज देखो, मैं क्या बनाता हूँ अब ये बन गया है डाइनसौर डाइनसौर जोज जोज को डाइनसौर बहुत पसंद है जोज, टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश, जोज थोड़ा और लोगे, जोज भर गया जोज, क्या तुम और टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जोज का पेट भर गया है जॉर्ज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते? जॉर्ज और कुछ भी नहीं खा सकता. ओ, तो तुम ये चॉकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते. चॉकलेट केक. वावाँ, लगता है जॉर्ज को दोबारा भूक लग गई. पैंकेक्स चाय का वक्त है और ममी पिक सबको सप्राइज देने वाली है. आज है पैंकेक्स का दिन. पैंकेक्स, यमी अरे वावाँ. मुझे पैंकेक्स बहुत पसंद है. सबको पैंकेक्स बहुत पसंद है. मैं पैनकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हूँ, यह मुझ पर छोड़ दो पक्काना डाड़ी पिक, पिछली भार पैनकेक्स जमीन पर गिराने से आप जड़ा चिड़े हो गए थे मैं चिड़ी चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉबलम थी मामी, क्या हम भी पैनकेक बनाने में आपके मदद कर सकते हैं? तुम आटा बनाने में मेरी मदद कर सकते हो पहले मैं बावल में सूखा आटा डालूँगी अब मैं अंडा डालूँगी अब दूब फिर सब को हिलाऊंगी मामी, क्या मैं कर सकती हूँ? हाँ, जरूर पेपा पेपा को ये करने में बहुत मसा आ रहा है जोज भी उसका साथ दे रहा है नई जोज, ऐसे मत करो अच्छा, अब बहुत हुआ हिलाना मैं पैनकेक्स बनाती हूँ, तुम दोनों टेबल पर बैठो ममी पिग अब पैनकेक को पल्टेंगी वाँ उसे थोड़ा और उपर उचाओ सकती हो ममे पिग जब अपना पैनकेक उचालोगी ना तब हमें सिखाना डाडी पिग ममी पिग ने जोज के पैनकेक के उपर थोड़ा सिरप डाला यमी यह पैंकेक पैपा के लिए है तुम इसे और उपर उच्छा सकती हो ममे पिग जब अपना पैंकेक उच्छालोगी तब मुझे दिखाने का चांस तुमें मिलेगा डाडी पिग सिरॉप प्लीज यम्म्म यम्मी यह पैंकेक ममी पिग के लिए है हुरेए अब भी उन्हें ज्यादा उच्छा नहीं उच्छा रही ममे पिग अगला पैंकेक आपका ही है डाडी पिग तो अब आप ही करके बताईए बहुत यम्मी है अब सब की नजर मुझ पर हो एक अच्छा पैंकेक बनाने का राज उसे हवा में उपर उच्छालना होता है एक दो और तिन पुद्दु डाडी मैंने कुछ ज्यादा ही उपर उच्छाल दिया अब क्या करें ये तो आखरी पैंकेक था इसे नहीं चलाना बहुत यह असान है ओफो डाडी पिग अपने पैंकेक तक नहीं पहुच पा रहा है अब फिर मत करो डाडी पिग शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ चलो उपर चले बच्चो ममी पे क्या प्लान बना रही है तीन के गिंती होने पर हम सबको ऊपर नीचे कूदना है ठीक है? एक, दो, तीन, कूदो ये सब कर किया रहे है काम हो गया अब डाडी पिग को उनका पैंकेक मिल गया डाडी के सिर पर पैंकेक है आपके पैंकेक पर सिरप डाडी पिग? ठीक है टालू एक, दो, और तिन युम्वी पैंकेक पिज़ डाडी तंडर स्टॉप प्यारा और सुनहरा दिन है पेपा और जॉज पिक्निक मना रहे है तंडर स्टॉप ये लो तुम्हरे लिए औरगजूस क्या कहना चाहिए टेड़ी बहुत बहुत थेंक़्यों पैपा ओ, कोई बात नहीं टेड़ी ये और olगजूस तुम्हारे लिए डाइनसौर और थुम्हे क्या कहना चाहिए बहुत अच्छे मिस्टर डाइनसौर क्ये टेडी और मिस्टर डाइनसौर को कुकी चाहिए? हमें बहुत पूक नहीं है इसलिए पेपा और जॉज सारी कुकी सखा सकते हैं थैंक यू टेडी यह अजीब आवाज कैसी? पेपा जॉज जल्डी घर के अंदर आ जाओ ममी एक बहुत ही डरावनी आवाज आई यह गड़गड़ा हट है पेपा इसका मतलब बहुत ज्यादा बारिश के साथ तूफान आएगा जल्डी बारिश रोने से पहले घर के अंदर आओ घबराओ मत बारिश आने में अभी बहुत देर है आकाश जादा और जादा गहरा होता जा रहा है तूफान आने वाला है पेपा जोच क्या तुमने बगीचे से अपने सारे खिलोने लाए टाइनिसार अच्छा है मिस्टर डाइनिसार सुरक्षित है टेड़ी मैंने टेड़ी को वही पर छोड़ दिया वो गीला हो जाएगा तामद करो पेपा टैड़ी पिक तुम्हारा टेड़ी ले आएंगे जल्दी करो टैड़ी पिक अभी बारिश होने वाली है मुझे तूफानों के बारे में सब पता है अभी तो बारिश आने में बहुत वक्त है मुझे लगा ही था बारिश होने में अभी बहुत वक्त है पेचारा टेडी पूरा भीग गया हाँ बेचारा टेडी चलो उसे सुखाते हैं पेचारा टेडी ये लो टेडी तुम सुख गया पर बेचारे टेडी का क्या मैं भी तो भी गया हूँ ओ सॉरी डाडी पेग आपको भी सुखा देते हैं ये देखो डाडी पेग बिल्कुल सुख गया पारिश का पानी घर के अंदर आ रहा है फर्ष गीली हो रही है अरे बाबरी अब हम क्या करेंगे डाडी पेग शिंता की कोई बात नहीं डाडी पेग बूंदें कठा करने के लिए बाल्टी का इस्तमाल कर रहे है शाबाज डाडी पेग बहुत ही आसान था यह क्या जल्दी पानी जमाकाने कले कुछ और लेकर आओ बहुत अच्छे पेपा बहुत ही आसान था मामी मुझे बहुत डेर लग रहा है डरो मत बच्छों कुछ नहीं होगा हर एक चमक और शोड के बीच गिंती करते हैं और ज्यादा गिंती करने से तुफान दूर चला जाएगा एक दो तीन तीन पर पांख पर तुफान दूर जा रहा है तुफान शान्त हो गया है तुफान की वज़ा से बगीचे में मिट्टी के कई गड़्े बने हैं पेपा को मिट्टी के गड़्ों में कूदना बहुत पसंद है मुझे तुफान बहुत पसंद है दादी पे दादी एक हलो मेरे प्यारी बच्चो घर में अंदर आने से पहले जूते निकालो जी दादी पेपा जॉर्ज देखो मैंने क्या बनाया चोटे पर्दे ये चोटे पर्दे क्यों बनाये दादी ये एक सप्राइज है तुम्हें देखना है दादा पिग ने बगीचे में तुम्हारे लिए क्या बनाया है जी दादी दादा पिग दादा एग हलो पेपा और जॉर्ज देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या बनाया है एक ट्री हाउस एक ट्री हाउस जॉर्ज और मेरे लिए और ये चोटे पर्दे तुम्हारे ट्री हाउस के लिए वाँ पेपा और जोज को उनका ट्री हाउस बहुत पसंद आया तेंक्यू दादी पेग, तेंक्यू दादा पेग पहले अंदर कौन जाना चाहेगा मैं, मैं तो फिर चलो अपने ट्री हाउस में जाने से पहले मुझे अपने गंदे जूते उतारने हूंगे मैं अपने ट्री हाउस में हूँ मैं अपने ट्री हाउस में हूँ जोर्ज, क्या तुम्हे भी ट्री हाउस में जाना है बताओ कौन है जोर्ज नाम का एक नाजवान तुम से मिलना चाहता है क्या वो अंदर आ सकता है हाँ पर उसे अपने गंडे जूते उतारने होंगे जोर्ज अपने जूते उतारो और फिर पेपा को मिलने ट्री हाउस में जाओ कौन है जोर्ज अब कौन है मैं हूं मामी पेग क्या तुम्हारे पास महमानों के लिए जगा है आपको सीक्रिट कोड बताना होगा उसके बाद ही आप अंदर आ सकती है अच्छा जी और वो सीक्रिट कोड क्या है मुझे आपके कान में बताना होगा सीक्रिट कोड है डाडी का बड़ा पेट ओ अच्छा सीक्रिट कोड बताएए डाडी का बड़ा पेट सही जवाब, धाड़ी का बड़ा पेट मुझे लगता है यह सीक्रेट कोड बहाती बकवास है ममी, आपको अंदर आने से पहले जूते उतारने होंगे हाँ पेपा धाड़ी, आप ही अंदर आ सकते हैं सीक्रेट कोड बताए डाड़ी क्या मेरे लिए अलग सीक्रेट कोड हो सकता है नए नए तो ठीक है डाड़ी का बड़ा पेट हाँ जवाब, अब अप अंदर आ सकते हैं डाड़ी अपने जूते उतारिये मुझे नहीं लगता मैं दरवाजे से अंदर आ पाऊंगा क्यूंकि आपका पेट बहुत बड़ा है एक काम करते हैं, डाड़ी पिग उपर से जा सकते हैं पेपा, जॉर्ज, ममी पिग और डाड़ी पिग सभी ट्री हाउस में हैं दादी मुझे ट्री हाउस बहुत पसंद है मुझे कभी बाहर नहीं आना अच्छी बात है पेपा क्या तुम्हें मेरे घर पर मुझे मिलने नहीं आना नहीं, मुझे नहीं आना तो फिर कुकीज जो मैंने घर पर बनाई हैं वो हम दूनों ही खा लेते हैं कुकीज दादी पिग ये रही तुम्हारे लिए कुकीज पर अगर तुम्हें अंदर आना है तो सीक्रेट कोड बताना होगा ये असान है टैडी का बड़ा पेड़ सही जवाब मुझे अब भी लगता है कि ये सीक्रेट कोड बड़ा बकवास है ये ये इसक्रेट कोड़ा ने असान है ये जोर्श का मन पसंद कहिला ओना है मिस्टर डाइनसार जोर्श को मिस्टर डाइनसार बहुत पसंद है याँ कभी कभी George को Mr. Dinosaur से प्यापा को डराने में मज़ा आता है बहुत डराऊना है कहने के वक्त Mr. Dinosaur sun George के पास बैखने ही ये क्या हो रहा है ये तुम थे George या पिर Mr. Dinosaur जाइनासर दहाने के समय जॉर्ज मिस्टर डाइनॉसाॉर को अपने साथ महलाता है जब जॉर्ज सोने के लिए जाता है तो मिस्टर डाइनसाॉर भी उसके साथ सोते हैatti जोर्ज का मन पसंद खेल है मिस्टर डाइनासौर को उपर हवा में उच्छालना और उन्हें पकड़ना जब वह वाबस नीचे गिरते हैं पैपा और डैडी पिग ड्राट्स खेल रहे हैं जोर्ज क्या बात है बेटा डैनासौर जोर्ज मिस्टर डैनासौर खोगे क्या जोर्ज ने मिस्टर डैनासौर को खो दिया फिक्र मत करो जोर्ज हम मिस्टर डैनासौर को ढून लेंगे ये तो एक जासौर का काम है तैडी क्या होता ये जासौर पैपा जासौर से एक खास व्यक्ति होता है जो चीजें ढूनने में माहिर होता है मैं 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 चीजें ढूनने में माहिर हूँ तो ठीक है पैपा ही जासूस है जॉर्ज मैं हूँ जासूस मैं मदद करूंगे मिस्टर डाइनसौर को ढूणने में मुझे लगता है जासूस को जॉर्ज से कुछ आसान से सवाल पूछने चाहिए जॉर्ज मिस्टर डाइनसौर कहा है जोर्ज नहीं जानता कि मिस्टर डाइनसौर कहां है जासूस को सोचना चाहिए कि मिस्टर डाइनसौर कहां हो सकते हैं मुझे पता है मुझे पता है वो कहां है जोर्ज जब भी नहाता है मिस्टर डाइनसौर उसके साथ होता है तो Mr.Dinosaur tub में होंगे Mr.Dinosaur tub में नहीं है मुझे पता है, मुझे पता है Mr.Dinosaur कहां है George हमेशा रात को Mr.Dinosaur को अपने बिस्तर पर सुलाता है इसनिये वोहीं पर है Mr.Dinosaur George के बिस्तर में भी नहीं है ánंब शायद हमें जॉंडना चाहिए मिस्टर डाइनसार को ढोंडना बहुत मुश्किल हो रहा है जॉर्ज तुमेंगे दॉन को हवा में उचाना पसंद है मज़े लगता है इस बार तुमने मिस्टर डाइनसार को थोड़ा ज्यादा उपर उचाल दिया है वो वहाँ है वो वहाँ है मैंने पहले देखा शाबाश पेपा तुम सच में एक बहुत अच्छी जासूस हो जोर्च मिस्रे डाइनसार को वापस पाकर बहुत खुश है यह गष्ट पेड़ों के पास डिनसार से खेलना एक अच्छा ऐडिया नहीं है डादी लोजीज इस ग्लासेज डैडी पिक चश्मा पेहनते हैं उन्हें साफ देखने के लिए चश्मा पहनना पड़ता है जब डैडी पिक चश्मा पेहनते हैं तो उन्हें सब कुछ साफ दिखता है लेकिन जब डैडी पिक चश्मा उतार देते हैं तो उन्हें चीजें साफ नहीं दिखती है सब कुछ हलका और धूंददा दिखता है इसलिए ये बहुत जरूरी है कि डैडी पिक को पता हो कि उनका चश्मा कहां है कभी-कभी डैडी पिक अपना चश्मा खो देते हैं पैपा जॉर्ज क्या तुमने डैडी पिक का चश्मा देखा है उन्हें वो कहीं नहीं मिल रहा नहीं ममी पैपा और जॉर्ज नहीं जानते कि डैडी पिक का चश्मा कहां है अपना चश्मा पहने डाड़े पेग अपना अख़बार नहीं पर सकते यह बहुत अजीब है मैं कुछ नहीं देख सकता किसी ने तो मेरा चश्मा कहीं रखा होगा क्या आपको याद है आपने आफरी बार कहां रखा था जब मैं वो नहीं पेहनता तो हमेशा उसे अपनी जेब में रखता हूँ, लेकिन अब वो वहाँ नहीं है डाडी, क्या हम चश्मा ढूनने में अपके मदद करें? अच्छा एडिया है, अगर उसे ढून लोगी, तो डाडी चिर्चडाना बंद कर देंगे मैं चिर्चडाना नहीं रहा हूँ पेपा और जॉर्ज डाडी का चश्मा ढून रहे है पेपा अखबार के नीचे देखती है, लेकिन डाडी पे का चश्मा वहाँ नहीं है जॉर्ज टीवी के ऊपर देखता है, लेकिन डाडी पे का चश्मा वहाँ भी नहीं है चलो उपर ममी डाड़ी के बेडरूम में देखते हैं पेपा और जॉर्ज ममी और डाड़ी पे के बेडरूम में डून रहे हैं जॉर्ज ध्यान से किसी चीज से टक्रा मत जाना यह कोई मजाग नहीं है पेपा तरकीय के नीचे देखती है लेकिन डैड़ी पे का चश्मा वहां भी नहीं है जॉर्ज डैड़ी के स्लेपर्स में देखता है लेकिन चश्मा वहां भी नहीं है चलो बाथरूम में देखते हैं पेपा और जॉर्ज बाथरूम में ढून रहे हैं एक जश्मा टब में नहीं है zwei जश्मा टोइलेट में भी नहीं है ये बहुत मुश्किल है और जोर्ज को डैडी पी का चश्मा कहीं नहीं मिल रहा है अब हम क्या करें लगता है मुझे उसके बिना ही काम चलाना होगा अगर मैं धीरे चलूँगा तो मैं चीजों से नहीं टक्राऊंगा यह यहां है डाडी का चश्मा डाडी पे आप तपसी उसी पर बैठे हुए थे आप भी ना डाडी पता नहीं यहां कैसे पहुंचा मैं जानती हूं कैसे आप थोड़े बुलक कर तो हैं डाडी पेग लेकिन अब आप चिर्चुड़े तो नहीं हैं मैं चिर्चड़ा नहीं रहा था सीक्रेट्स ममry पहीं ने पैपा के लिए एक खास बॉक्स बनाया है पैपा, यह बॉक्स निए है शुक्रिया ममी यह एक स्ऀक्रिट बॉक्स है, तुम्हारी सीग्रिट छीजे रखने के लिए मैं इसमें कौन सी चीज रख सकती हूं ममी? वो तुम खुद ही सोचो पेपा, ये तुम्हारा सीक्रिट बॉक्स है मैं जानती हूँ मैं इसमें क्या रख सकती हूँ गूड, पर मुझे मत बताना मैं ना आपको बताऊंगी, ना जॉज को, ना डाड़ी को ये एक सीक्रिट है जॉज, ये मेरा सीक्रिट बॉक्स है ये खाली है, इसके अंदर रखने के लिए मुझे कुछ ढूनना है जॉज, पेपा की मदद करना चाहता है नहीं जॉज, सिर्फ मुझे पताऊगा बॉक्स में क्या है जब तक मैं पसंद करू, तुम बाहर इंतजार करो पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीक्रिट चीजें पसंद की है अब मेरा सीक्रिट बॉक्स भरा है जॉज, तुम्हें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए जॉज को जानना है कि पेपा के सीक्रिट बॉक्स में क्या है अगर तुम चाहो तो गेस कर सकते हो जोज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में एक डाइनसौर को रखा है ओ जोज तुम हमेशा हर चीज को डाइनसौर ही कहते हो और मैं तुमें बता दू एक डाइनसौर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैठ सकता जॉज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्या है डाड़ी पिग एक तस्वीर साफ कर रहे है डाड़ी यह मेरा सीक्रेट बॉक्स है ममी ने इसे मेरे लिए बनाया है यह बहुत अच्छा है पैपा, इसके अंदर क्या है? यह एक सीक्रेट है जॉर्ज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन बता पाया क्या मैं कोशिश करूं कि तुमने मेरा अंदर रखा नहीं आपको चश्मत आपके सिर्पार है याँ वो है अब भी ना डैडी आपको सोच कर बताना चाहिए था क्या तुमने अपनी मम्य के जूते बॉक्स में रखे पैपा को सीक्रेट्स पसंद हैं मामी किसी को नहीं पता मेरे बॉक्स में क्या है ओ जोज के पास क्या है मैंने जोज के लिए भी एक बॉक्स बनाया था और इसने उसे सीक्रेट चीजों से भर दिया और सिर्फ जोज को पता है कि उसके अंदर क्या है ओ पैपा जानना चाहती कि George के बॉक्स के अंदर क्या है यह जरुर जॉर्च का कि लोना डाइनसौर है ऐ हम जोर्च के भॉक्स में नहीं है यह पाने पसंदेन जितने उसे पहले थे अगर तुम जॉर्च को अपनी बॉक्स से चीज दिखाती तो पिर फंद है अप Քर तुम दोनों दिखाओ गी तुमारे बॉक्सिज में क्या है तैयार हा एक लो तीन कि जौँबने के पास है ड्रमपिर मेना चुसो सुप्स के पास इक कस्टड डूनट है या लेकिन पैपा का बॉक्स फाली है मेरे पास और कुछ भी नहीं है कोई बात नहीं पैपा मेरे पास है ये लो जोर्श पैपा ममी पेग और डैडी पेग सब को कस्टर डोनट्स पसंद हैं मेरे पास कोई खास बॉक्स नहीं है मेरे पास एक बहुत अच्छी जगह है अपने कस्टर डोनट्स चुपाने की क्या त उसे चुपाने वाले हैं फ्रिज में नहीं कहीं उसे जदा खास मेरा पेट स्वादिस्ट और मैं अपना डोनट अपने पेट में चुपाऊंगी और मैं भी झाले हैं?